हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आपका Vstar Education YouTube channel पे। और आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे कि CSIR exam देने के लिए कौन-कौन से क्राइटेरिया आपके लिए फुलफिल होने चाहिए। हम बात करेंगे कि Net JRF में क्या अंतर होता है, Net JRF के क्या बेनिफिट होते हैं, CSIR exam के लिए क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, मास्टर ग्रेजुएशन क्या होना चाहिए। हम बात करेंगे कि एज, एज लिमिट आपकी कितनी होनी चाहिए, जनरल, ओबीसी एंड आपका एससी एसटी के बारे में क्या रिलैक्सेशन मिलता है एज में, ठीक है। इसके बाद हम देखेंगे बेनिफिट। इसके बाद हम एग्जाम के पैटर्न पर चलेंगे कि आपका टोटल नंबर का एग्जाम कितने का होता है, आपका सिलेबस कौन-कौन सा होता है। इसके बाद हम बात करेंगे स्कोर कार्ड वैलिडिटी की, कि आपका जो CSIR exam अगर आपने क्वालिफाई कर लिया है तो LS कब तक के लिए वैलिड होता है, JRF आपका कब तक के लिए वैलिड होता है। तो आज हम इतना कुछ देखने वाले हैं और हम देखने वाले हैं कि 2023 में क्या नया रूल आया है। जो आपको पता होगा कि CSIR NTA govern कराता है, यानी कि NTA national testing agency जो है आपका CSIR exam conduct करवाता है, तो आपको इतना पता होगा। तो इस बार 2023 में NTA ने क्या कुछ नया रखा है वो हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो अगर आप एक CSIR aspirant हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाली है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि CSIR की फुल फॉर्म क्या होती है। CSIR मतलब council, council for scientific, scientific and industrial research, industrial research, industrial research, ठीक है। ये आपका 1942 में एस्टेब्लिश किया गया था CSIR। इसका हेडक्वार्टर आपका न्यू दिल्ली में है, ठीक है। तो इतनी तो होगी आपकी बेसिक नॉलेज। अब देखते हैं काम की बात कि CSIR exam conduct ही क्यों होता है, ठीक है। तो CSIR आपको दो फैसिलिटी प्रोवाइड कराता है, एक होती है नेट की, एक होती है आपकी JRF की। नेट आपका नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है, JRF आपका जूनियर रिसर्च फेलोशिप होता है। नेट आपका लेक्चरार के लिए होता है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, नेट आपका लेक्चरार के लिए होता है, जबकि JRF एक प्रकार की फेलोशिप होती है, ठीक है। तो आपको इस बात को याद रखना है। याद रखना, नेट जो होता है वो लाइफ टाइम के लिए आपका अचीवर होता है, जबकि JRF आपका केवल अगर आपने जैसे एग्जाम क्वालिफाई किया है तो उसके 2 साल के अंदर अगर आप इस JRF को यूज कर लेते हो कहीं पर तो आपका वैलिडिट है। हम देखेंगे कि किस प्रकार से हम कहां-कहां पर यूज कर सकते हैं JRF को, कौन-कौन से पब्लिक सेक्टर होते हैं, कौन-कौन से गवर्नमेंट सेक्टर होते हैं आपके, तो वो सब हम देखने वाले हैं, ठीक है।
इसके बाद एलिजिबिलिटी पर चल, चले आते हैं कि क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए हमारी CSIR exam देने के लिए। तो याद रखना क्वालिफिकेशन के लिए हमारे पास मास्टर इन साइंस होना चाहिए, ठीक है, यानी कि आपकी पीजी की डिग्री होनी चाहिए, एमएससी वगैरह, ठीक है। एक बात और याद रखना कि CSIR आपका पांच सब्जेक्ट के लिए कंडक्ट कराता है, जिसमें life science, earth science, physical science, chemical science and mathematics आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम स्पेसिफिक बात करने वाले हैं CSIR के लिए, ठीक है। वैसे तो एग्जाम पैटर्न सबके लिए बराबर होता है, एलिजिबिलिटी आपका एग्जाम पैटर्न एएस सबके लिए बराबर होता है, बट यहाँ पर थोड़ा सा जब मैं नंबर की बात करूँगा तब मैं स्पेसिफिक हो जाऊँगा CSIR NET life science के लिए, ठीक है। तो एलिजिबिलिटी में आपके पास मास्टर होना चाहिए, या फिर अगर आपके पास ग्रेजुएशन है तो याद रखना ग्रेजुएशन आपके पास फोर ईयर की होनी चाहिए, ग्रेजुएशन आपके पास फोर इयर्स की होनी चाहिए। अगर आपके पास बीएससी ऑनर्स है तो भी आप एग्ज़ाम दे सकते हो, बट बीएससी ऑनर्स में आपकी एक कंडीशन होती है। वो कंडीशन क्या होती है कि आप बीएससी ऑनर्स पास आउट होने चाहिए, आपका जो रिजल्ट है वो रिजल्ट एवेटेड नहीं होना चाहिए, यानी कि रिजल्ट आपका वेटेड में नहीं होना चाहिए, तब आप इस CSIR exam के लिए क्वालिफाई है। जबकि अगर आपके पास ग्रेजुएशन फोर ईयर की है या फिर मास्टर डिग्री है, तो अगर आपका रिजल्ट एवेटेड है, यानी कि आप लास्ट ईयर में हो, तब भी आप अपना एग्ज़ाम दे सकते हो, और अगर उसमें क्वालिफाई होते हो तो आपको आराम से JRF फेलोशिप मिल जाती है। दोबारा समझो क्या कहना चाह रहा हूँ, अगर आप अपने मास्टर के या फिर ग्रेजुएशन के लास्ट ईयर में हो तो आप CSIR के लिए एलिजिबल हो, ठीक है। आपको जो JRF फेलोशिप होती है वो प्रोवाइड कराई जाएगी। जबकि अगर आपके पास बीएससी ऑनर्स है तब आपको इस बीएससी ऑनर्स में कंप्लीट पास आउट होना पड़ेगा, यानी कि यहाँ पर आपका रिजल्ट का वेट नहीं करा जाएगा, जबकि इस मास्टर और ग्रेजुएशन में आपका रिजल्ट का वेट कर लिया जाता है। ग्रेजुएशन फोर इयर्स कौन कौन से होता है, VE, MBBS, B Tech, B pharma, ये सब आपके चार साल के जो जितने भी आपके ग्रेजुएशन कोर्स होते हैं उसमें आते हैं। यानी कि बी फार्मा वाले भी आपके डायरेक्ट CSIR का एग्जाम दे सकते हैं, बी टेक वाले भी, MBBS वाले भी, VE वाले भी एंड आपके इंटीग्रेटेड BS MS वाले होते हैं वे भी इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं, ठीक है। तो एलिजिबिलिटी यह यही होती है इसकी। बट एक बात और आ जाती है इसमें कि आपके कितने परसेंट मार्क्स होने चाहिए। तो याद रखना है एससी एसटी के लिए इसमें क्राइटेरिया 50% मार्क्स आपके होने चाहिए, जबकि जो ओबीसी है, ओबीसी एंड जनरल के लिए आपके 55% मार्क्स होने चाहिए, तब आप इस CSIR exam को क्वालिफाई कर सकते हो, ठीक है। तब आप CSIR exam के लिए अपना एग्ज़ाम दे सकते हो। इसके बाद एज क्राइटेरिया पे चलते हैं कि एज क्राइटेरिया कितनी होती है। तो याद रखना LS के लिए कोई एज क्राइटेरिया नहीं होती है, यानी कि आप LS के लिए कभी भी अपना एग्ज़ाम दे सकते हो, इसमें कोई आपको एज के क्राइटेरिया नहीं होता। 50, 40, आपका 60 है ना, तो इसके लिए आपका कोई भी एज क्राइटेरिया नहीं होता। बट वहीं पर अगर हम बात करते हैं JRF की, जूनियर रिसर्च फेलोशिप की, तो इसमें एज क्राइटेरिया चला आता है और एज आपकी 28 ईयर्स होनी, मतलब जो मैक्सिमम एज है वो 28 ईयर्स होनी चाहिए। और ये 28 ईयर्स आपकी कब काउंट होगी, जब से आपका जो एग्ज़ाम फुलफिल करने का जो टाइमिंग होता है, जो डेट होती है, तब से आपकी 28 इयर्स मैक्सिमम एज गिनी जाती है। तो आप इस बात को भी याद रखना। बट यहाँ पर रिलैक्सेशन मिलता है। रिलैक्सेशन किसको, किन किन को मिलता है? आपका SC, ST या फिर फीमेल कैंडिडेट, याद रखना फीमेल कैंडिडेट को आपका यहाँ पर रिलैक्सेशन मिलता है, वो भी कितने साल का, ऑलमोस्ट 5 इयर्स का रिलैक्सेशन यहाँ पर मिल जाता है। जबकि OBC के लिए बात करें तो OBC के लिए मैक्सिमम आपको 3 इयर्स का जो रिलैक्सेशन है एज में वो मिल जाता है। जनरल वालों के लिए यहाँ पर कोई रिलैक्सेशन नहीं होता और ये बहुत ज़्यादा ख़राब बात भी है, क्योंकि देखो यार आज की कंडीशन ऐसा होता है कि हर जनरल व्यक्ति जो जर्नल में आते हैं वे मतलब हाई हाई क्लास के नहीं होते, मतलब मालदार नहीं होते, कुछ बेचारे गरीब भी होते हैं। तो उस हिसाब को देखो तो इन्होंने इन्हें ये क्राइटेरिया अपना चेंज करना चाहिए मेरे हिसाब से। तो आप अपने हिसाब से बता सकते हो कि आपके हिसाब से एज क्राइटेरिया और क्या होना चाहिए, कमेंट कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि देखो अगर हम आवाज़ उठाएंगे, आज छोटी सी आवाज़ है, कल को बड़ी आवाज़ हम ही बनेंगे, ठीक है। एग्ज़ाम हमारे लिए हो रहा है, एग्ज़ाम हम दे रहे हैं और एग्ज़ाम कराने वाले भी हम ही हैं, तो हम इसमें चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपको एज से रिलेटेड कुछ भी क्वेरी हो तो आप कमेंट में ज़रूर कर बोलना, ठीक है। इसके बाद आपको बेनिफिट पता होगा कि अगर आपका कहीं पर प्रोजेक्ट, चाहे वो आपकी CSIR की लैब हो, चाहे आपकी नॉन CSIR की लैब हो, कोई सा इंस्टीट्यूट हो, अगर वहाँ पर आपका प्रोजेक्ट निकलता है तो प्रोजेक्ट आपका, प्रोजेक्ट के लिए आपके जो ड्यूरेशन होती है, जो काल होता है, जो समय होता है, वो भिन्न भिन्न हो सकती है। जैसे कि 2 साल भी हो सकता है, 6 महीने भी हो सकता है, या फिर आपका 1 साल भी होते हैं। तो वहाँ पर आपका नेट मांगते हैं, नेट हो आपके पास, या फिर गेट हो, या फिर आपके पास ICMR हो, ठीक है।
तो उस प्रोजेक्ट के लिए आपका नेट एलिजिबल होता है। जबकि आपका अगर अगर आपके पास JRF है तो JRF के थ्रू आप कोई भी स्कॉलरशिप ले सकते हो, ठीक है ना, चाहे आप पीएचडी कर रहे हो या फिर आप कोई सभी साइंटिफिक प्रोग्राम के अंतर्गत इंक्लूड हो, तब भी आप अपने JRF फेलोशिप ले सकते हो, ठीक है। इसके बाद थोड़ा देख लेते हैं कि अब आपका एग्जाम का पैटर्न कैसे आता है। तो आप देख लेते हैं कि आपका एग्जाम का पैटर्न किस प्रकार का आता है, ठीक है, एग्जाम पैटर्न किस प्रकार का आता है। तो याद रखना CSIR में आपका 440 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कई बच्चे इसका जवाब 200 देते हैं। मैंने एक पोल भी डाला था जिसमें मैंने उसमें 440 भी दिया था और 200 भी दिया था। मैक्सिमम बच्चों ने 200 पर क्लिक करा, बट इसका सही आंसर है कि आपको 440 नंबर का एग्जाम आता है। याद रखना इस 440 में से हमें 200 नंबर का ही करना होता है, ठीक है, 200 नंबर का ही हमें करना होता है, तो आप इस बात को मत भूलना, ठीक है। तो भाई देखो अब किस प्रकार से 400 का आता है, किस प्रकार से 200 का आता है वो देख लो। तो याद रखना जो आपका एग्जाम है वो तीन कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है। एक होता है आपका पार्ट ए, एक दूसरा होता है आपका पार्ट बी एंड तीसरा होता है आपका पार्ट सी, ठीक है। पार्ट ए जो होता है वो जर्नल एप्टीट्यूड का आता है, और चाहे आपका मैथमेटिक्स हो, लाइफ साइंस हो, केमिकल हो, अर्थ साइंस हो, फिजिकल साइंस हो, जर्नल एप्टीट्यूड आपका सेम होने वाला है। यहाँ पर पार्ट बी जो होता है वो शॉर्ट आंसर टाइप का आता है, यानी कि ये आपका कोर सब्जेक्ट का होने वाला है। अब मैं यहाँ पर LS यानी कि लाइफ साइंस को लेकर के चलने वाला हूँ, तो यहाँ पर ये मैं लिख देता हूँ कि लाइफ साइंस का कोर आपका कोर में आता है, ठीक है। यानी कि यहाँ से जो पार्ट बी में से आपका पूछा जाता है वो लाइफ साइंस से ही पूछा जाएगा, बट शॉर्ट शॉर्ट आंसर आपको दिए जाएंगे, वन लाइनर आंसर जिसको बोलते हैं। इसके बाद पार्ट सी में भी आपसे LS में से ही पूछा जाएगा, यानी कि लाइफ साइंस में से ही पूछा जाएगा, बट यहाँ पर रिसर्च एरिया, एप्लीकेशन एरिया, यहाँ पर आपके लॉन्ग आपको जो है क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। आपके मोस्टली जो होते हैं रिसर्चेबल और आपके एप्लीकेशन क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। अब देख लेते हैं कि इसमें कितने कितने नंबर के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो याद रखना पार्ट ए में आपके टोटल क्वेश्चन 20 आते हैं, जबकि पार्ट बी में टोटल क्वेश्चन आपके 50 आते हैं। पार्ट सी में आपके 75 क्वेश्चन आते हैं, जबकि हमें जो करने होते हैं पार्ट ए में हमें मात्र 15 क्वेश्चन करने होते हैं, पार्ट बी में हमें मात्र 35 क्वेश्चन करने होते हैं, और पार्ट सी में तो मौज ही आ जाती है, यानी कि 25 क्वेश्चन हमें कुल करने होते हैं।
ठीक है, याद रखना पार्ट ए जो होता है आपका दो नंबर का एक क्वेश्चन आता है, पार्ट बी में भी दो नंबर का एक क्वेश्चन आता है, पार्ट सी में भी आपका चार नंबर का एक क्वेश्चन आता है। ठीक है, तो आप इतनी बात समझ गए होंगे। तो देखो पंद्रह दूनी तीस, ठीक है, पैंतीस दूनी सत्तर और पच्चीस चौका सौ, ठीक है, तो सौ सत्तर तीस ये आपके मिलकर हो जाते हैं दो सौ, यानी कि हमें दो सौ नंबर का टोटल करना होता है। बट कितने में से, अब वो देखो तो ये आपके लिए जानना स्पेसिफिक हो जाता है। पिछहत्तर चौके आपके होते हैं थ्री हंड्रेड, ठीक है, तो आप इतनी बात याद रखना, फिफ्टीन को जब हम टू से डिवाइड करते हैं तो हंड्रेड आ जाता है एंड ट्वेंटी को टू से डिवाइड करेंगे तो फोर्टी आ जाता है आपका। तीन सौ, चार सौ, चार सौ चालीस, यानी कि यहाँ पर जो आपका टोटल हो जाता है वो हो जाता है चार सौ चालीस नंबर का, चार सौ चालीस नंबर का, यानी कि हमें चार सौ चालीस में से आपके टू हंड्रेड नंबर ही करने होते हैं। ठीक है, तो अब आपको पता लगा होगा कि आपका जो टोटल एग्जाम होता है उसके नंबर होते हैं चार सौ चालीस, जबकि हमें टू हंड्रेड नंबर का ही टोटल उसमें करना होता है। ठीक है, अगर आपको इतनी बात पता लगी तो बहुत अच्छी बात है। अब एक बात और याद रखना कि इसमें निगेटिव मार्किंग होती है जो कि आपकी ट्वेंटी फाइव परसेंट की होती है, यानी कि अगर आप यहाँ पर, अ, पार्ट ए या फिर पार्ट बी में अगर आप कोई भी अपना क्वेश्चन रॉन्ग करते हो तो आपके पॉइंट फाइव नंबर डिड्यूस हो जाएंगे, जबकि आप पार्ट सी में कोई सा भी अपना गलत, अ, क्वेश्चन करते हो तो यहाँ पर आपका एक नंबर कट हो जाएगा। ठीक है ना, तो आपको इस बात को भी याद रखना है। इसके बाद देखो क्या होता है कि लाइफ साइंस का आप सिलेबस देख रहे होंगे कि आपको थर्टीन यूनिट आपकी पूछी जाती है लाइफ साइंस में। ठीक है, तो इसको किस प्रकार से पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, वो मैं आपको यूट्यूब पर पढ़ा रहा हूँ। मैं आपको कंप्लीट कोर्स करा रहा हूँ यूट्यूब पर, ठीक है, लाइफ साइंस से रिलेटेड। तो अगर आप लाइफ साइंस के एस्पिरेंट हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और मुझसे पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो देखो अब इसके बाद क्या आता है कि हमारा जो स्कोर कार्ड होता है, स्कोर कार्ड की वैलिडिटी कितने साल तक की होती है। तो याद रखना एलएस जो होता है आपका, जो एलएस होता है या सॉरी जो आपका नेट होता है, नेट जो होता है आपका लाइफ टाइम के लिए होता है, यानी कि आपका लाइफ टाइम के लिए नेट होता है। जबकि जो आपका जेआरएफ होता है, जूनियर रिसर्च फेलोशिप, ये मात्र आपका टू इयर्स के लिए ही वैलिड होता है। तो आप इतनी बात याद रखना। अगर गाइज इसमें आपको कुछ समझ में नहीं आया या फिर अगर इसमें आप कुछ और जानना चाहते हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हो, आपके कमेंट का मैं जवाब तुरंत देने की कोशिश करूंगा। तो गाइज I hope आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा। तो इसी के साथ मिलते हैं अपने दूसरे लेक्चर में, तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।